हेलो दोस्तों, आज मैं आपको ब्रेड और आलू से बहुत ही टेस्टी कुरकुरा स्नैक्स बनाने का तरीका बताऊँगा। इसे आप सिर्फ और सिर्फ 15 से 20 मिनट में घर पे बना सकते हैं और इसको ऑयल में फ्राई तो करेंगे बट ये खाने में बिल्कुल भी ऑयली नहीं बनेगा। आज तो सीधे रेसिपी शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे मैंने पाँच आलू लिए हैं। आलू को मैंने छीन लिया है। छीलने के बाद इनकी कटिंग करेंगे। आप डायरेक्ट आपके पास अगर बॉयल आलू हो उनसे भी इसको बना सकते हैं। तो ये देखिए इस तरह से कुबेस में आलू को काट लीजिए। काटने के बाद आपने इनको बॉयल करना है। तो एक बर्तन में पानी को उबाल लीजिए, उसमें आप कटे हुए आलू ऐड कर दीजिए और ऊपर से आपने आलू को कवर कर देना है। कवर करके इनको 10 से 12 मिनट तक पकने दीजिए मीडियम फ्लेम में। इतनी देर में आलू जो है अच्छी तरह से सॉफ्ट हो जाएँगे। देखिए 10 से 12 मिनट हो चुके हैं और इसके बाद चेक कर लेते हैं आलू पके हैं नहीं पके हैं। कैसे चेक करना है, कोई भी तेज नोक वाला चाकू लीजिए, उसे इस तरह से देखिए दबा के आलू अब अच्छी तरह से पक चुके हैं। इसके बाद अपने को छान लेना है। छानने के बाद इनको एक बॉल में डाल दीजिए। इसके बाद आपने मैचर लेना है। कोई भी ग्लास लीजिए और गर्मा गर्म आलू को आपने मैश कर लेना। ये देखिए इस तरह से आलू को अच्छी तरह से मैश करना है और इसके तो आपने आलू को ना ठंडा कर लेना है। तो ये देखिए स्पैचुली की सहायता से इनको आप थोड़ा सा बिखेर दीजिए ताकि ये जल्दी से ठंडे हो जाए। तो ये देखिए आपके आलू ठंडे हो गए हैं। इसके बाद आपने इसमें आधा चम्मच नमक ऐड करना है। तीखा करने के लिए आप इसमें चिली फ्लेक्स ऐड कीजिए। तो थोड़े से मैंने देखिए इसमें चिली फ्लेक्स ऐड किया है। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो चिली फ्लेक्स आप यहाँ पे स्किप कर सकते हैं। थोड़ी सी काली मिर्च डाल सकते हैं। आधा चम्मच मैंने इसमें ओरेगानो ऐड किया है। थोड़े से यहाँ पे कोठी काली मिर्च ऐड करेंगे। साथ में थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया ऐड कर सकते आप इसमें, और थोड़ी सी बारीक कटी हुई शिमला मिर्च ऐड कर सकते हैं। बारीक कट हुई थोड़ा सा प्याज भी ऐड करेंगे। आप सब्जियाँ डालना चाहे तो बीन्स और गाजर भी डाल सकते हैं। थोड़ी सी हरी मिर्च भी ऐड किए जो चिली फ्लेक्स है। ज़्यादा स्पाइसी नहीं थे तो इसलिए हरी मिर्च भी मैंने इसमें ऐड कर दिया है। और थोड़ा सा गर्म मसाला पाउडर, आधा चम्मच आमचूर पाउडर मैंने इसमें ऐड किया है। इकट्ठा करने के लिए अच्छी तरह से सारे इंग्रेडिएंट्स को आप यहाँ पे मिक्स कर लीजिए। तो जैसे आप पराठे का मसाला बनाते हैं, सिंपल वैसा ही मसाला बनाना है।
बस आपने इसको अच्छी तरह से मैश करना है। ये देखिए इस तरह से मसाला बनाने के लिए हाथों को धो लीजिए। हाथों को अपने गिला करना है और देखिए इस तरह से पोटैटो फिंगर बना लेना है। पतले पतले फिंगर बनाने हैं, नहीं तो जब आप इसको फ्राई करेंगे बहुत ही मोटे आपके रोल बनके तैयार हो जाएँगे। तो इसी तरह से सारे के सारे फिंगर बना के तैयार कर लीजिए। और यहाँ पे आपको ब्रेड चाहिए होंगे, तो जितने आप रोल बना रहे हैं उतने ही आप ब्रेड ले लीजिए। तो ब्रेड की जो साइड है उनको आपने काट लेना है, क्योंकि थोड़ी सी हार्ड होती है। अगर आपको साइडों का ब्रेड क्रम्ब बनाना है तो आप इसका ब्रेड क्रम्ब भी बना सकते हैं। सुखा के अब आपने बेलन की सहायता से इसको ना बेल लेना है। इस तरह से आप बेल लीजिए। जैसे आप इसको बेलेंगे आपके ब्रेड का जो स्पंज है वो खत्म हो जाएगा और इसके ना सिम्फसी रोटी बनके तैयार हो जाएगी। ये देखिए, देख सकते हैं। अगर आपको लगता है कि आपका ब्रेड कहीं से फट रहा है तो उसमें हल्का सा पानी आप लगा सकते हैं, नहीं तो पानी लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है। इसमें इसके बाद आपने एक चीज़ स्लाइस लेना है। यहाँ मैंने प्रोसेस्ड चीज़ का यूज़ किया, आप मोजरेला चीज़ स्लाइस पीस के डाल सकते हैं। चीज़ स्लाइस से एक अच्छा टेस्ट आ जाता है। और इसको आपने देखिए चीज़ स्लाइस को इस तरह से रख देना है। इसके ऊपर आपने जो पोटैटो फिंगर बना के रखे होंगे और इस तरह से आप इनको रोल कर दीजिए। अब आपने इसको बंद कैसे करना है, बंद करने का तरीका बताता हूँ। आपने ना एक बनानी है, एक बॉल दीजिए, उसमें दो से तीन चम्मच कॉर्न फ्रायर ऐड कीजिए और रूट भी डाल सकते हैं। और इसके साथ में आपने इसमें ना मैदा ऐड करना है। तो ओके देखिए, जितना कॉर्न फ्रायर डालेंगे उतना ही आप इसमें मैदा ऐड कीजिएगा। आधा चम्मच आपने इसमें नमक ऐड करना है। थोड़े से चिली फ्लेक्स ऐड करेंगे। अच्छी तरह से इनको मिक्स कर लीजिए। अब आपने इसमें पानी ऐड करना है। आपको स्लेरी बनानी है, पतली से पतली स्लेरी बनानी है। ये देखिए थोड़ा सा पहले पानी ऐड कीजिए, अच्छी तरह से इनको मिक्स कर लीजिए। ज़्यादा पानी डालना एक बार में नहीं तो लम्प्स बन जाते हैं। तो पहले आपने थोड़ा सा पानी डाल के इनको मिक्स करना है, फिर आप इसमें और पानी ऐड कीजिए। तो पतले सिलेरी बनानी है, ज़्यादा ठीक सिलेरी बनानी है। ज़्यादा ठीक बनाएँगे तो ज़्यादा ही मोटी कोटी आ जाती है, बाहर से ठीक है, ये देख सकते हैं। ऐसी सिलेरी बना के तैयार कर लीजिए। अब चम्मच में थोड़ा सा घोल लेना है और ये देखिए ब्रेड के आगे वाली साइड में थोड़ा थोड़ा घोल को इस तरह से लगा दीजिए। इससे क्या होगा, ब्रेड अच्छी तरह से चिपक जाएगा और वो खुलेगा भी नहीं। और इसकी जो साइड है उनको अगर आपको लगता है कि थोड़ी सी बाहर को ज़्यादा बच रही है तो उनको आप चाकू की सहायता से काट सकते हैं। ये देखिए थोड़ा थोड़ा इनको काट लीजिए, डॉट पोटैटो के बराबर की साइज़ में होने चाहिए, ठीक है। ये देखिए इस तरह से आप ये रोल बना के तैयार कर लीजिए। तो सारे के सारे रोल बना लिए और थोड़ा सा देखिए मिक्सचर बच गया था तो इसके आप सिंपल से पोटैटो फिंगर बना सकते हैं। अब आपने ना ये लेनी है और इसमें आपने देखिए पोटैटो फिंगर डीप करना है। तो ये सिंपल सा तरीका है। अगर आपके पास ब्रेड ना हो तो इस तरह से आप इसको बना सकते हैं और आपको ब्रेड क्रम चाहिए होगा। ब्रेड क्रम ना हो, तीन से चार ब्रेड पीस लीजिए, उससे ब्रेड क्रम पहुंच जाता है। पोटैटो फिंगर रखना है। देखिए लगा के इसके ऊपर आपने ब्रेड क्रम डालना है और इस तरह से देखिए ब्रेड क्रम के इसके ऊपर कोटिंग कर लीजिए। और जो आपने ना ब्रेड के साथ फिंगर बना के रखे होंगे तो ये देखिए इसको भी आप इस तरह से डीप कर लेना है कि सहायता से आप इसको उठा लीजिए। अच्छी तरह से जो बैटर है वो उसको निकलने देना है। फिर आपने ब्रेड क्रम के बीच में रखना है। देखिए ब्रेड को और इस तरह से इसके ऊपर ब्रेड क्रम डालिए। अच्छी तरह से इसके ऊपर ब्रेड क्रम कोट हो जाएगा, एक अच्छा क्रंच आएगा और आयल जो है बिल्कुल भी ब्रेड के अंदर तक नहीं जाएगा, ठीक है। तो इसी तरह से सारे के सारे फिंगर और ब्रेड रोल बना लीजिए। आप इनको स्टोर करके रहना चाहे तो 10 से 12 घंटे तक फ्रिज में स्टोर करके भी रख सकते हैं। जब आपने स्नैक्स खाना हो इनको फ्राई कीजिए और गर्मा गर्म सर्व कर लीजिए। तो चलिए इनको फ्राई कर लेते हैं। ऑयल का टेम्परेचर यहाँ पे मीडियम रखना है और मीडियम फ्लेम में इनको फ्राई करना है। कम से कम तीन से चार मिनट तक आप इनको फ्राई होने दीजिए। इतनी देर में ब्रेड के बाहर से एक अच्छा आ जाएगा और दूसरा जो हमारा मिक्सचर है ना, मसाला इसमें स्टफ़ की है, वो भी अंदर तक अच्छी तरह से गर्म हो जाएगा। एक से दो बार इनको हिला दीजिए। और ये देखिए पोटैटो ब्रेड फिंगर को मैंने अच्छी तरह से फ्राई कर लिया। इनके बाहर से एक अच्छा कलर चुका है और चीज़ भी अच्छे से मेल्ट हो चुकी है। इसके बाद आप इनको गर्मा गर्म सर्वे कर दीजिए। टोमेटो सॉस के साथ आप इनको सर्वे कर सकते हैं। वीडियो पसंद आया हो तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।